मध्य प्रदेश जिले वर्ष श्रृंखला में आज का जिला है बालाघाट। तो बालाघाट के से कौन कौन से जो है जिले लगे हुए हैं? सिवनी है, मंडला है और कौन, देखिए इस प्रकार से एक इस तरह दिखाई देता है बालाघाट का जो नक्शा है। बालाघाट जो है बैनगंगा नदी के पास बसा हुआ है। कान्हा नेशनल पार्क बालाघाट मंडला दोनों जिलों के बीच स्थित है और यह नक्सल प्रभावित जिला है। बैगा जनजाति यहाँ की प्रमुख जनगा जनजाति है। बालाघाट में जो है मुख्य रूप से बैगा जनजाति है। और यहाँ पे देखिए लांजी, कामापुर, बिहार, ये जितने भी हैं ये सब जो है नक्सल प्रभावित क्षेत्र से संबंध रखते हैं। और यहाँ पर जनजाति जो है मुख्य रूप से बैगा जनजाति है। बालाघाट दक्षिण मध्य प्रदेश का एक ऐसा स्थान है जो बहुत ही सुंदर है और सतपुड़ा पर्वतमाला के छोर पर स्थित है। साथ ही मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ की सीमा पर बसा हुआ है ये। यह एक नगर पालिका है और नगर पालिका में देखिए बालाघाट जो इसका प्रशासनिक मुख्यालय है यहीं पर है। माना जाता है कि इसे पहले बूरा या बुरहा के नाम से जाना जाता था, बाद में इसका नाम जो है बालाघाट कर दिया गया है। यानी बालाघाट जो नगर पालिका है इसको पहले बूरा के नाम से जानते थे। और मैंने आपको जैसे कि बताया कि बालाघाट जो है 21 राज्य से अपनी सीमाओं को साझा करता है, ये बता दिया मैंने। और ये नगर पालिका है, ये किस नाम से जानी जाती थी? बूरा के नाम से। बाद में इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? बुरहा कर दिया गया और उसके बाद इसका नाम बालाघाट कर दिया गया। इसका कोई हालांकि प्रमाणिक स्रोत नहीं है, फिर भी आगे हम चलते हैं दूसरे जानकारियों पर। तो देखते हैं बालाघाट की अन्य जानकारियाँ। यहाँ पर कौन कौन सी फसलें जो होती हैं? धान, मोटा अनाज, दलहन बैनगंगा नदी घाटी के उपजाऊ क्षेत्र में उगने वाली प्रमुख फसलें हैं। साथ ही कृषि व्यापार और मैग्नीज उत्खनन में काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखता है। अन्य खदानों के अलावा यहाँ पर भरवेली, उकवा यहाँ की मुख्य खदानें हैं। मतलब बालाघाट में बहुत सारी खदानें भी हैं। भरवेली एशिया की सबसे बड़ी मैग्नीज खदान है, तो मैग्नीज अधिक मात्रा में पाया जाता है। मलाजखंड जो स्थान है तांबा उत्पादन के लिए बालाघाट में बहुत प्रसिद्ध है। आगे देखते हैं बालाघाट जिले के बारे में कुछ अन्य जानकारियाँ। बालाघाट मध्य प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जो है जिला है। यहाँ पर लिंग अनुपात जो है बहुत ज़्यादा है, दस सौ इक्कीस महिलाएं हैं जो कि एक हज़ार पुरुषों में होती हैं। यह जिला बांस के लिए वन और मैग्नीज की खदान के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए इसको मैग्नीज नगरी के नाम से भी जानते हैं। मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना बावन थड़ी यहाँ पर स्थित है। बैगा जनजाति भी पाई जाती है जो बैगा चक्र बनाती है, और जैसे कि मैग्नीज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये हमने पहले ही बात कर लिया है। मलाजखंड एक क्षेत्र है बालाघाट में जो कि ताम्र अयस्क उत्पादन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। बालाघाट को शिकारियों का स्वर्ग भी कहते हैं। यहाँ पर एक प्रकार का वन राज्यिक महाविद्यालय भी स्थापित है।
देव नदी पर मलधर जलप्रपात है, जो कि गंगुल धारा जलप्रपात के नाम से भी, ये दोनों जलप्रपात यहीं पर हैं। फिर आगे हम बात करते हैं प्रसिद्ध स्थल कौन कौन से हैं। सिहारा पाठ मंदिर, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, हट्टा की बाबड़ी और बहोली, लांजी का प्राचीन किला, गंगुलपला बांध और जलप्रपात, तुड्डी बांध, यहाँ पर ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसके बाद किरनाई मंदिर, जो किरनापुर के, किरनापुर के नाम से भी जानते हैं इसको। राम प्याले में स्थित प्राचीन मंदिर, स्वयं राम के चरण पड़े थे यहाँ पर, ऐसा कहते हैं। टंडिया नाला वारसिवनी के नज़दीक है, ये भी है। कटंगी के नज़दीक बीशापुर में महादेव का मंदिर है। ऊपर के तीन पॉइंट आप जरूर याद रखें इसके। अन्य बात में बात करते हैं हम। बालाघाट बैनगंगा नदी की गोद में दक्षिण पूर्वी मध्य प्रदेश का एक शांत और सुंदर शहर है। बालाघाट शहर जो है सतपुड़ा की पर्वत के छोर पर स्थित है और मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से त्रिकोणीय सीमा में बसा हुआ है। यहाँ की भाषा हिंदी है, आप भी जानते हैं। और यहाँ पर जो है जनजाति जो पाई जाती है उसकी भी अपनी एक भाषा है। और इसके पचास प्रतिशत भाग में जंगल है। मैग्नीज नगरी के नाम से इस जनजाति, इस जिले को जानते हैं। इसके बाद हम आते हैं गंगुलपुरा बांध पर। ये जो गंगलपुरा बांध है ये मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में स्थित है। एक प्रकार का झरना है जो बालाघाट से चौदह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। बहर रोड पर इस झरने की खोज जो है की जा सकती है। इसके बाद बालाघाट जो है झरनों के वजह से अपने आप में एक सुंदरता स्थापित करता है, जो कभी भी जाएं तो पिकनिक मनाने के हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण है और प्रकृति प्रेमी यहाँ पर जरूर आते हैं। एक धीसरी नाला है, यहाँ पर जरूर आते हैं। आगे हम चलते हैं कुछ अन्य बांधों के लिए। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, धूती बांध। धूती बांध किस जिले में है? एग्जाम के रूप में बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि बालाघाट जिले में है। किरनाई मंदिर किरनापुर में है। बाकी चीज़ों के बारे में हम बात कर चुके हैं ये चीज़ें। फिर हम आगे आते हैं कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, ये बहुत महत्वपूर्ण है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है, जिन्हें हम कान्हा राष्ट्रीय उद्यान भी कहते हैं, यहाँ पर बाघों के अपने एक भंडार है, बाघ बहुत मात्रा में पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। इसके दो भागों में बांट दिया गया है। पहले भाग का नाम है हालन और दूसरे भाग का नाम है बंजार। हॉलन जो है ढाई सौ किलोमीटर में फैला हुआ है, जबकि बंजार तीन सौ किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी स्थापना एक जून उन्नीस सौ पंचानबे को बनाया गया था। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसे कान्हा राष्ट्र टाइगर रिजर्व बनाया गया है। तो ये बालाघाट की महत्वपूर्ण बातें जो है थी। इसके बाद हम आगे बात करते हैं कुछ अन्य चीज़ों पर। ये देखिए, मलाजखंड का पावर प्रोजेक्ट यहाँ पर जो है लगाया गया है, जैसे कि हम बात कर चुके हैं। तो मलाजखंड पावर प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश के मलाजखंड में कॉपर बेल्ट में ग्रेनाइट की चट्टानों में कॉपर अयस्क का एक बड़ा पिंड शामिल है।
जो डायनामाइट यहाँ पर अलग प्रकार का होता है, इसमें मलाजखंड, शीतलपानी, गिथरी थोली, जट और घड़ी डोंगरी है। मलाजखंड कॉपर प्रोजेक्ट उन्नीस सौ बयासी में स्थापित किया गया था। एक खुले गड्ढे की खान के माध्यम से तांबे के अयस्क का दोहन करके यहाँ पर हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड द्वारा इंसीपिरल प्रोजेक्ट स्थापित किया गया है। तो यहाँ पर ये महत्वपूर्ण बात हो गई आपको हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के द्वारा। इसके बाद ये देखिए राजीव सागर बांध है। मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र सरकार द्वारा निर्मित राजीव सागर बांध परियोजना से मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले के सैंतालीस मतलब 97 गांव जो है लाभान्वित होते हैं इस प्रोजेक्ट से, जो राजीव गांधी का प्रोजेक्ट है। बावनथड़ी नदी पर बना हुआ ये प्रोजेक्ट है और मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की एक अंतर्राज्यीय परियोजना है, दोनों मिलकर जो है ये परियोजना अपनी चलाते हैं। इसके बाद में परियोजना का निर्माण बालाघाट जिले के तहसील कटंगी के ग्राम कुड़बा और महाराष्ट्र के भंडारा जिले के में हुआ हुआ है। दोनों दोनों गांव के दोनों जिले बता दिए, दोनों जिले के दोनों गांव बता दिए मैंने, क्षमा चाहूँगा यहाँ पर। और इसके बाद यहाँ पर देखिए यहाँ का जो बांध है 31 मीटर ऊंचा है, 6 किलोमीटर 420 मीटर लंबा बनाया गया है। फिर आगे बात हम करते हैं इसके बारे में कुछ। लांजी का किला, लांजी का जो वर्तमान किला ग्रेट किंग संग्राम शाह के बावन गड्ढों से बना हुआ प्राचीन है। वर्तमान किले में इसका महल बनाया गया है। राजकुमारी हलसा के दादा मलकुमा बारहवीं सदी में बनाया गया था, इनको बनाया इसने। इस किले का निर्माण कुल सात एकड़ भूमि में किया गया है। तो आप इससे इस किले के बारे में बस पता करें, लांजी का किला महत्वपूर्ण, बाकी जरूरी नहीं है। किले के द्वार जो है ये इस तरह से बनाया गया, कछुए के सांप के चिन्ह का प्रतीक रूप में बनाया गया इसमें। इसके बाद इसकी ऊंचाई 20 फीट है। इसके बाद चारों कोनों पर बुर्जों का जो है निर्माण कराया गया है। दो बुर्ज अभी भी सुरक्षित है, देखिए आप इसमें आप चित्र के रूप में देख सकते हैं लांजी किले में। तो इस प्रकार से अब इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन हो सकते हैं। बालाघाट के बारे में हम क्वेश्चन के बारे में थोड़ा जानकारी हासिल करेंगे। बालाघाट मध्य प्रदेश का।